नमस्कार दोस्तों, बर्डिंग्स में आपका स्वागत है। होप करते हैं कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और अपने अपने लाइफ में स्ट्रगल कर रहे होंगे। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं टेम्पररी motivation के बारे में। एक स्टूडेंट मुझसे पूछा कि भैया मोटिवेट होते हैं फिर डीमोटिवेट हो जाते हैं, और ऐसा अक्सर हमारे साथ होता है, मेरे साथ भी होता है, हम आपके साथ, मेरे साथ, हर किसी के साथ होता है। और टेम्पररी motivation एक वर्ड है जो कि बहुत ही ज़्यादा साइकोलॉजी की दुनिया में रिवॉल्व रिवॉल्व कर रहा है कि ये टेम्पररी motivation क्या होता है। पहली बात आपको मैं ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये टेम्पररी motivation एक बीमारी है, और ये एक ऐसी बीमारी है जिस पे बिजनेस हो रहा है, जिस पे व्यापार हो रहा है और आपको पता भी नहीं चल चल रहा होगा। आप कभी गौर किए होंगे, बहुत सारे ऐसे मूवीज़, वेब सीरीज, डॉक्यू आप खुद डॉक्यूमेंट्री मूवी नहीं देखने की कोशिश करोगे, डॉक्यूमेंट्री जो कि सही मूवी डॉक्यूमेंट्री लोग बनाते हैं। आप नेटफ्लिक्स का सब्सक्रिप्शन लेते होगे लेकिन डॉक्यूमेंट्री नहीं देखते होगे। अब मुश्किल से बहुत कम लोग डॉक्यूमेंट्री देखते हैं। लेकिन आप कोई ऐसा मूवी देखोगे जिसमें थोड़ा सा लगेगा अरे यार मोटिवेशनल मूवी है, देखना चाहिए। एक अगर रियल स्टोरी है तो आप देखो, क्योंकि रियल स्टोरी से क्या होता है, कुछ सीखने को मिलता है। लेकिन जो कहानी बनी हुई है, जो रियल स्टोरी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ टेम्पररी motivation, एक टेम्पररी motivation देने के लिए वो मूवी बनाई जाती है, वेब सीरीज बनाई जाती है, यूट्यूब पे वीडियोस बनते हैं। और आजकल तो मैं मैक्सिमम देख रहा हूँ यूपीएससी पे ज़्यादा वीडियो बन रहे हैं। एक आ, आ, इंतकाम लेगी, इंतकाम लेगी वन, इंतकाम लेगी टू, ऐसे करके कई सारे वीडियो बने हुए हैं और मुझे हंसी आती है वो सारे वीडियो को देख के। हाँ, मूवीज़ भी बने हैं, बहुत आपने मूवीज़ भी देखा होगा। तो ये टेम्पररी motivation क्या होता है? टेम्पररी motivation वो होता है जो आपके दिमाग का जो ग्लू है, आपके दिमाग में जो motivation का हार्मोन्स है, उस हार्मोन को इंस्टेंट रिलीज करता है। ये उस गांजे की तरह होता है जिसको पीने के बाद हमें लगता है कि दुनिया में यही है जो है। अगर आपने कभी ट्राई नहीं किया तो मैं आपको नहीं कह रहा हूँ, लेकिन मैं खुद को ही कह रहा हूँ, क्योंकि मैंने ये सब चीज़ें बहुत चीज़ें करके छोड़ चुका हूँ, बहुत चीज़ें कर चुका हूँ लाइफ में। तो मैं ये क्या करूँ, ये टेम्पररी motivation की तरफ अगर आप भाग रहे हो, भाग रहे हो, कुछ भी देखने की चाह रहे हो कि कहीं से टेम्पररी motivation मिल जाए, ये चीज़ करने के लिए टेम्पररी motivation से वीडियोस देख ले, टेम्पररी motivation. आजकल तो रिजल्ट आता है तो सिविल सर्विसेज का रिजल्ट हो, एसएससी का रिजल्ट हो, लोग उसको एक तरीके से एक प्रोडक्शन हाउस की तरह एक उसको प्रोग्राम बनाती है, एंटरटेनमेंट का प्रोग्राम बनाती है। क्यों? क्योंकि ताकि व्यापार होगा। व्यापार होने के लिए ये सारी चीज़ें की जाती हैं, आपके लिए नहीं की जा रही है। व्यापार हो रहा है, बैक बैक एंड पे वहाँ पे एक बिजनेस चल रहा है और आपको पता भी नहीं चल रहा हो कि बिजनेस क्या होती है। देखो, मेरा एक ही मानना है कि जीवन में तुम कहाँ जाओगे, क्या करोगे, फ़र्क नहीं पड़ता है। हो सकता है कि तुम्हारा तुम्हारा सैलरी पचास हज़ार हो, जो बच्चे काफ़ी ज़्यादा डेडिकेटेड हो उसका सैलरी एक लाख होगा, किसी का पाँच लाख होगा। ये सारा डिपेंड करता है, आगे डिपेंड करता है। लेकिन अभी वर्तमान में आपकी क्या इंपॉर्टेंट है। अभी वर्तमान में इंपॉर्टेंट है कि आपको अपने अंदर एक ऐसी पर्सनैलिटी डेवलप करनी है जो पर्सनैलिटी सेल्फ मोटिवेटेड पर्सनैलिटी हो। उसको मोटिवेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, कहीं से मोटिवेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तुम मेरे पास मोटिवेशन के लिए मत आओ, किसी और के पास मोटिवेशन के लिए मत जाओ, सेल्फ मोटिवेट रहो किसी भी चीज़ के लिए। और मैं ये मोटिवेशनल भाषण नहीं दे रहा हूँ, इसको एकदम मत समझना कि भैया मोटिवेशनल भाषण आप भी तो दे रहे हैं। मैं आज भी तुम्हें कह रहा हूँ कि ये मोटिवेशनल स्पीचेस जो होते हैं वो सिर्फ और सिर्फ बहकावे के लिए होते हैं, उसमें कोई लॉजिक नहीं होता है। वो एक, अ, मैंने कहा ना कि वो एक ऐसी सुई की तरह काम करती है जिस सुई को एक बारी आपने अंदर डाला और उसको जैसे ही अंदर डालोगे तो आपने उस सुई से एक नशा निकलता है और उस नशे से आप दो मिनट के लिए, दो दिन के लिए, पाँच दिन के लिए, छः महीने के लिए आप मोटिवेट हो जाते हैं, लेकिन उसके बाद ख़त्म। छः महीने बहुत दूर की बात होती है। और आपको बिलीव नहीं होगा, आपको बिलीव नहीं होगा, आप I always believe reading in books. जितना बुक्स पढ़ोगे मोटिवेशन ऐसे ही फक ऑफ करोगे मोटिवेशन को। अरे क्या मोटिवेशन की ज़रूरत है, बुक्स पढ़ो। अभी रिसेंटली मैं बुक्स एक नया बुक पढ़, पढ़ रहा हूँ, कार्मिक, कार्मिक रिएक्शन का बुक है ये, हाउ कर्मा वर्क्स, सदगुरु का बुक है। पढ़ो इन सब बुक को, जितना ज़्यादा बुक, अ, गोप, अ, ये, अ, कई सारे ऐसे सेल्फ हेल्प बुक है, कई सारे ऐसे बुक है जो न्यूरोलॉजी पे बुक्स है, कई सारे ऐसे बुक्स आते हैं जो न्यूरोप्लास्टिसिटी पे आते हैं, कई सारे बुक्स होते हैं जो इमेजिनेशन पे आते हैं, कई सारे बुक्स होते हैं जो गोल्स पे आते हैं, कई सारे बुक्स होते हैं जो पर्सनैलिटी पे आते हैं। इवन इन सब बुक्स को पढ़ो, जितना ज़्यादा बुक्स को पढ़ोगे तुम्हें किसी भी आउटर स्पेस में मोटिवेशन ढूंढने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तुमको खुद समझ में आ जाएगा कि दुनिया में, दुनिया में इतने सारे भाषण जो लोग दे, दे रहे हैं ना, सब कहीं ना कहीं बुक्स से उठाते हैं, कोट, कोट, कोट उठाते हैं। तो temporary motivation is such a liar, एक झूठा सच है टेम्पररी मोटिवेशन। और अगर आपको लग रहा है कि टेम्पररी मोटिवेट होके आप बहुत खुश हो जाओगे तो ये भी आपका भ्रम है। तो मेरा आपको सलाह है कि ऑलवेज ट्राई। मैं भी कभी-कभी टेम्पररी मोटिवेट होता हूँ, लेकिन फिर मुझे समझ में आ जाती है कि ये टेम्पररी मोटिवेशन है। और कभी भी टेम्पररी मोटिवेट होकर कोई डिसीजन नहीं लेंगे। थिंक, स्टे थिंक। परमानेंटली कोई मोटिवेट, सेल्फ जब इंड्यूस्ड आप मोटिवेट होंगे उसके बाद ही आप किसी चीज़ का डिसीजन ले सकते हो। अगर आपको एक कहानी पता होगी, नहीं पता होगी तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में बताना, मैं वो वीडियो कभी लाऊंगा। चाइनीज़ बॉम्बू ट्री का एक कहानी होता है। चाइनीज़ बॉम्बू ट्री एक साइकोलॉजिकल एक, एक एक्सपेरिमेंट है जिसपे एक कहानी है जो बहुत ही ज़्यादा फेमस है। अगर आपको मौका मिले तो आप चाइनीज़ बॉम्बू ट्री की कहानी को समझना। हम अगले वीडियो में इस पर भी बात करेंगे। Thank you guys और स्टे कनेक्टेड।